Hello and welcome back to Monika Style. तो आप लोग कैसे हो? सबसे पहले मुझे ये बताओ, अच्छे हो ना? मैं भी बहुत अच्छी हूँ आप लोगों की दुआओं से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको ना इस वाले Hairstyle वीडियो में मैंने आठ बन Hairstyle बनाना बताया जो कि सारे सेल्फ हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखिए, मैंने आगे के थोड़ा सा बालों का सेशन निकाल दिया है। पीछे मैंने पोनी बनाई, उसमें मीडियम साइज़ का डोनट बन इंसर्ट करके पिन अप कर लिया और फिर हेयर को एक साइड करा और लॉक पिन से मैंने इस तरह से लॉक कर दिया है। अब क्या करना है, पूरे हेयर को ना अच्छे से कोम करके हम डोनट के ऊपर से इस तरह से पलट लेंगे दूसरी साइड को। देखिए इस तरह से पलट लेने के बाद अच्छे से कवर कर लेंगे डोनट बन को और साइड में जहाँ पे हमने बालों को होल्ड किया है वहाँ पे एक छोटा सा पतला सा रबर बैंड लगा लेंगे। इस तरह से यहाँ पे रबर बैंड लगाने के बाद अब जो ये आगे का हेयर है तो इसको सिंपली हम इस तरह से करके देखिए टू पार्ट में कर लेंगे और टू पार्ट में करके रबर बैंड को अंदर की साइड पुश करेंगे और फिर रबर बैंड के साथ में पिन अप कर देंगे। तो इससे हमारा बन बहुत ही अच्छे से टाइट हो जाएगा। अब जो दो हेयर के सेशन है इसको एक ऊपर के साइड से नीचे को ले जाके पिन अप कर लेंगे और दूसरे को नीचे की साइड से ले जाके जहाँ पे भी एंड पार्ट आता है अच्छे से पिन अप कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बन इतना अच्छे से हो गया है टाइट। अब जो फ्रंट में हेयर है उसको हम अच्छे से कोम करके सिंपल से यहाँ पे एक हम ब्रेड बना लेंगे। ब्रेड बनाने के बाद पूरे ब्रेड को हम एकदम टाइटली नहीं गूँथेंगे, हल्का सा लूज छोड़ते हुए गूँथते जाएंगे और इसको इस तरह से बन के ऊपर से करके पिन अप कर देंगे और एक्स्ट्रा हेयर को बन के अराउंड लपेट के अंदर इंसर्ट करके अगेन पिन अप कर लेना है। सेम प्रोसीजर दूसरे साइड के भी हेयर को करना है। देखिए एक ब्रेड यहाँ पे रेडी कर ली है और बन का अराउंड इसको लपेटेंगे और जहाँ से ब्रेड को हमने मूव करना है वहाँ पे एक पिन ज़रूर लगाएंगे जिससे कि वो अच्छे से सिक्योर हो जाए। बस देखिए कितना सिंपल ईजी सा बना यहाँ पे हमारा बन के रेडी हो गया है, जो कि सेल्फ है, दिखने में बहुत प्रेटी लग रहा है। डेकोरेट मैंने इस तरह से कर दिया है, बट आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग डेकोरेट कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं सेकंड बना Hairstyle. इसके लिए यहाँ पे मैंने एक पोनी बना ली है। पोनी बना के हेयर को टू पार्ट में डिवाइड किया है। डिवाइड करने के बाद अब दोनों पार्ट को इस तरह से एक साथ करके इसमें हम लगा लेंगे एक नॉट। तो नॉट यहाँ पे मैंने कुछ इस तरह से लगाई है। नॉट लगाने में थोड़ा सा डिफिकल्टी पड़ता है बट कोई नहीं, लग जाता है। उसके बाद इसको देखिए अच्छे से टाइट कर लेना है। ऊपर ले जाके अगेन हम इसमें लगा लेंगे नॉट। तो देखो यहाँ पे मैंने दूसरी नॉट लगा ली है और टाइटली not लगाएंगे जिससे कि बन ना लूज ना, क्योंकि हेयर फिसलता है तो बन लूज पड़ जाता है। उसके बाद एक ऊपर एक नीचे की साइड से मैंने पिन लगा दी, बट आप अपने अकॉर्डिंग लगाना जितने में आपका बन अच्छे से टाइट हो जाए। दो नॉट लगाने के बाद अगेन मैंने यहाँ पे तीसरी नॉट लगाई है क्योंकि मेरा हेयर का लेंथ अभी बाकी था। बाकी लास्ट वाले हेयर को मैंने इस तरह से मूव करके पिन अप कर लिया है। आप भी अपने हेयर के लेंथ के अकॉर्डिंग लगाना, अगर बहुत लंबा है तो आप चार पांच यहाँ पे लगा सकते हो, छोटा है तो एक ही लगा सकते हो। बस देखो कितना सिंपल सा बन बन के रेडी हो गया। बहुत प्रिटी लग रहा था मुझे ये वाला बन, सच बताऊँ आपको। और डेकोरेट मैंने इसको सिर्फ एक साइड में फ्लावर लगा दिया है जो कि फेक फ्लावर है। सॉरी मैंने फेक फ्लावर नहीं लगाया, मैंने इसमें गजरा लगा दिया है। और दूसरा डेकोरेट कुछ इस तरह से भी आप कर सकते हो कोम पिन की हेल्प से।
सेकंड बन के लिए देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए एक पतला सा रबर बैंड लगा दिया है। तो यहाँ पे बालों को ना अच्छे से टाइट कर लेना है जिससे कि हमारा जो बन का लुक है वो बिल्कुल भी ना बिगड़े। उसके बाद जो रबर बैंड के नीचे का हेयर है उसको टू पार्ट में करके इस तरह से ऊपर की साइड मूव कर देंगे और जो हमने रबर बैंड लगाया था उसको साथ में करते हुए यहाँ पे अच्छे से हम पिन अप कर लेंगे। पिन अप करने के बाद अब जो ये टू पार्ट हेयर का है इसको हम ट्विस्ट कर लेंगे। देखिए इस तरह से ट्विस्ट करके ऊपर लेके जाएंगे, क्रॉस कर देंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से करके ट्विस्ट करके क्रॉस करेंगे, नीचे लाएंगे और यहाँ पे अगेन हम नीचे की साइड क्रॉस करके ही बालों को ऊपर ले जाएंगे ट्विस्ट करते हुए। और हाँ, जहाँ से भी हम क्रॉस करेंगे ना वहाँ पे हम पिन अप करते हुए चलेंगे ताकि हमारा बन सिक्योर होता जाए। देखिए इस तरह से करके कर लेना है फ्रेंड्स, बहुत इजी है, सिंपल है। आप इसको एक बार देख लोगे तो ईजिली बना लोगे, क्योंकि मैं हमेशा कोशिश मेरी रहती है कि मैं आप लोगों के लिए एकदम सिंपल और इजी बन Hairstyle लेकर के आऊँ जो कि आप लोग सेल्फ बना लो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि किसी के पास कोई बनाने वाला हो और हमारा मन होता है कि हम नए नए स्टाइल बनाएं, लेकिन ना सेल्फ ना होने की वजह से नहीं बना पाते, इसलिए मैं Self Hairstyle लेकर के आती हूँ। नेक्स्ट के लिए देखिए पोनी के हेयर को मैंने इस तरह से ऊपर के साइड किया और इसमें मैंने बड़ा वाला क्लचर लगाया है, क्योंकि आप ये बन बड़ा सा बनेगा ना तो आप साड़ी के साथ लहंगे के साथ बहुत प्रिटी लगेगा। हेयर को नीचे की साइड करके अच्छे से कोम कर लिया है और थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए बालों में क्लचर के बराबर का नहीं, उससे थोड़ा सा ज़्यादा छोड़ेंगे क्योंकि नीचे के हेयर को हमने अंदर की साइड मूव करना है। तो ऊपर के हेयर को फैला के क्लचर को एकदम हम कवर कर देंगे। कवर करने के बाद नीचे का जितना एक्स्ट्रा हेयर था ना उसको अंदर इंसर्ट करेंगे और जो रबर बैंड नीचे लगाया है उसको साथ में लेते हुए हम पिन अप करेंगे तो बन हमारा बहुत ही अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। तो आप देखो एकदम न्यू बन निकल के आया है क्योंकि ऊपर से हमने क्लचर को कवर कर दिया। तो देखो बीच में आपको हार्ट का शेप भी दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए इसी का सेकंड Hairstyle, क्लचर के ऊपर जितना हेयर था उसको हमने टू पार्ट में किया और दोनों साइड से इस तरह से हमने नीचे लाके क्रॉस कर दिया। अगेन ऊपर ले जाके क्रॉस करके लाएंगे नीचे की साइड और हेयर को अंदर की साइड इंसर्ट करेंगे और फिर you pin या बॉबी पिन से लगा के सिक्योर कर देंगे। एक पिन मैंने ऊपर भी लगाई है जिससे कि हमारा हेयर अच्छे से वहाँ पे भी सिक्योर हो जाए। तो बस देखो ये वाला बन भी बन के रेडी हो गया है, बहुत ही प्रिटी लग रहा है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा ईजी था। देखिए इसका भी लुक आप देख सकते हो, बहुत प्यारा लग रहा है, जो कि सिंपल से एक क्लचर की हेल्प से बना है। नेक्स्ट Hairstyle के लिए मैंने पोनी बनाई, उसमें मैंने डोनट बन इंसर्ट करके चारों साइड से पिनअप कर लिया है। पिनअप करने के बाद पूरे हेयर को इस तरह से ऊपर की साइड किया है और ऊपर अच्छे से हेयर को मैनेज करके फिर मैंने एक लॉक पिन लगा के हेयर को यहाँ पे लॉक कर दिया है। देखो इस तरह से हो गया लॉक। अब पूरे हेयर को नीचे की साइड करा, टू पार्ट में डिवाइड करा और देखिए इस तरह से दोनों साइड के हेयर को क्रॉस नहीं करेंगे, जो जिधर का हेयर है उसको उसी साइड से नीचे की साइड ले जाएंगे और इस तरह से लपेट के एंड पार्ट को अंदर करेंगे और सिक्योर कर देंगे। बस दूसरे साइड भी सेम प्रोसीजर करना है। देखिए ये वाला बन भी बन के रेडी हो गया, बहुत ही सिंपल एंड सुपर इजी है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और करने के बाद फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको Hairstyle कैसे लगे थे और आपसे कैसे बने थे। ओके, इसी का सेकंड Hairstyle देखिए, जो साइड में हेयर थे ना, दोनों को मैंने टू टू पार्ट में करके ट्विस्ट कर लिया है। ट्विस्ट करने के बाद कुछ इस तरह से बन के अराउंड इस तरह से लपेट के पिनअप करते जाएंगे। सेम प्रोसीजर करेंगे दूसरे साइड भी। बहुत ही सिंपल एंड इजी है। आपको देख के लग रहा होगा अरे ये इसमें क्या है, मैं तो इसको फट से बना लूँगी, तो सच में इसमें कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, आप इसको तुरंत ही बना लोगे। तो ट्राई ज़रूर करिएगा, करने के बाद मुझे कमेंट करके बताना। नेक्स्ट Hairstyle के लिए देखिए पोनी बनाई है और पोनी के हेयर को मैंने साइड में तिरछे ऊपर किया है। करने के बाद मैंने एक लॉक पिन लगा दी है और टू पार्ट में बाल को डिवाइड कर लिया है और इस तरह से नीचे ले जाके क्रॉस कर देना है। क्रॉस करके ऊपर ले जाएंगे और लास्ट वाला पार्ट आपका जहाँ पे भी आता है अंदर से क्योर करेंगे, पिन अप कर लेंगे। तो बस देखो कितना प्यारा ब्यूटीफुल सा बन बन के यहाँ पे रेडी हो गया है। I hope कि आज का Hairstyle वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। सिंपल और इजी तो लगे ही होंगे हमेशा की तरह। तो फ्रेंड्स कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना, लाइक कर देना और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.